हाँ देखें पृष्ठ विद्यान प्रिय विद्यार्थियों, गद्य की प्रमुख विधाएँ। गद्य की प्रमुख विधाओं में एक क्वेश्चन हंड्रेड परसेंटेज आएगा, दो अंक आपके पक्के हैं, इसमें अंतर आ जाते हैं। देखो, नाटक एकांकी में बहुत आता है, उपन्यास और कहानी में आता है। ये इस प्रकार गद्य की कुछ प्रमुख विधाएँ होती हैं। गद्य की प्रमुख विधाओं में एक अंतर पक्का है, मानो दो अंक आपके बोलो पक्के हैं, केवल दस मिनट का वीडियो है, ध्यान से देख लें। जैसे हमें नाटक और एकांकी में अंतर याद करना है तो हम किस प्रकार याद कर सकते हैं। देखो, अगर हमें नाटक और एकांकी में अंतर याद करने हैं तो बहुत सिंपल ट्रिक बता रहे हैं, ध्यान दें। जैसे हमने यहाँ लिख लिया एकांकी, एकांकी और नाटक। नाटक एकांकी में हम किस प्रकार अंतर याद रख सकते हैं हमेशा के लिए। वैसे सरल होते हैं, फिर भी कई बार विद्यार्थी बार बार रिवीजन करते हैं। आज हम ऐसा तरीका बताएँगे, रिवीजन करना की आवश्यकता ही नहीं पड़ेगी, हमेशा याद रहेगा जिंदगी भर। कैसे देखो, विच्छेद कर दो, एकांकी माने एक अंकी, एकांकी माने एक अंक की। जब एक अंकी होगी तो इसमें एक कथा होगी, एक कथा। जब एक कथा होगी तो पात्रों की संख्या कम होगी, पात्रों की संख्या कम होगी। जब पात्रों की संख्या कम होगी तो लघु होगा। यह दृश्य काव्य का लघु रूप है, दृश्य काव्य का लघु रूप है। तो देखो चार पॉइंट बन गए यहाँ। एकांकी को पकड़ के रखो, कहा भी गया है एक को साधे सब सधें, सब साधें सब जाए। तो यहाँ जब भी नाटक एकांकी में आपको अंतर याद रखना हो तो केवल एकांकी को पकड़ के रखो। और अब एक बार हमसे सुन लोगे ध्यान से, फिर तुम्हें इसे रिवीजन नहीं करना। कई लोग विद्यार्थी बार बार रटते हैं फिर रिवीजन करते हैं, तो इससे क्या होता है, आपको टाइम बर्बाद होता है। तो हम इस तरह यहाँ कुछ आठ प्रमुख विधाओं पर हम आज चर्चा करेंगे। ये आठ प्रमुख विधाएं आपको ऐसे याद होंगी, फिर आपको रिवीजन ही नहीं करना है। और इन आठ विधाओं में से एक क्वेश्चन पक्का है। तो इस तरीके से हम एक एक टॉपिक को आपको बताते जा रहे हैं, इनको आप अच्छे से बात करते जाएं। अगर आपको ये वीडियो अच्छे लगते हैं तो आप इस <clears throat> अपने दोस्तों तक ज़रूर पहुंचाएं। ठीक है, परीक्षा बिल्कुल नज़दीक आ रही है। हम अभी एक प्लानिंग हमने डाली है आपके, तो उस प्लानिंग के हिसाब से चलेंगे, चिंता नहीं करना है। हिंदी में जो तेईस प्रश्न आते हैं उन तेईस प्रश्नों को हम पूरा हैंडल कराएंगे कि किसको कैसे करेंगे। ठीक है, बड़े बड़े लेक्चर देंगे। अब एक दो दिन में हम लाइव भी आने वाले हैं, तो उसमें एक दो घंटा ले लेंगे आपके। देखते हैं फिर आ जाओ वापस। एकांकी माने एक अंक की, यहीं से विच्छेद करो, एकांकी को विच्छेदन करो, एक अंक की एक कथा, पात्रों की संख्या कम और दृश्य काव्य का लघु रूप। उल्टा कर दो, उल्टा करोगे तो क्या बनेगा इसमें देखो, एक अंक ही है तो इसमें अनेक अंक, नाटक में अनेक अंक होते हैं, अनेक अंक। उल्टा कर दो, एक कथा तो इसमें क्या है, एक मुख्य कथा के साथ, एक मुख्य कथा के साथ, एक मुख्य कथा के साथ कई लघु कथाएँ, कई लघु कथाएँ, कई लघु कथाएँ, ठीक, पात्रों की संख्या अधिक, तो यहाँ पात्रों की संख्या अधिक हो जाएगी, पात्रों की संख्या अधिक, पात्रों की संख्या अधिक। और ये दृश्य काव्य का दीर्घ रूप है, दृश्य काव्य का दीर्घ रूप, दृश्य काव्य का दीर्घ रूप। ये लघु रूप था, ये दीर्घ रूप है। तो देखो चार अंतर अपने आप याद रहेंगे। फिर देखो कैसे वाक्य कैसे बनाओगे, इसका हमने उल्टा कर दिया है, वाक्य कैसे बनाओगे। वाक्य बना के लिए नाटक में अनेक अंक होते हैं, एकांकी एक अंकी होती है। नाटक में एक मुख्य कथा के साथ कई लघु कथाएँ होती हैं और इसमें केवल एक कथा होती है। नाटक में पात्रों की संख्या अधिक होती है और कहानी सॉरी एकांकी में पात्रों की संख्या कम होती है। ये दृश्य काव्य का दीर्घ रूप है, ये दृश्य काव्य का लघु रूप है। अब इस तरीके से याद करोगे, एक को पकड़ के चलो तो एक अंतर पूरा हो गया, चार अंतर हो गए। परीक्षा में दो अंक आए तो दो लिख दो, चार अंक में आए तो चार लिख दो, इस तरीके से अंतर हो गए। देख लेते हैं वापस आ जाओ, देखो इधर लिखे हैं, देखो नाटक, ये फिर इस तरीके से आपके लिखे हैं, यहाँ से आप याद कर सकते हो। फिर आ जाओ उपन्यास और कहानी में अंतर, उपन्यास और कहानी में अंतर। तो उपन्यास और कहानी में अंतर क्या क्या, इसी से हम देखो, इसी से हम उपन्यास और कहानी बना सकते हैं। गौर करना, उपन्यास और कहानी, उपन्यास और कहानी, एक तरीका बता रहे हैं, एक लॉजिक बता रहे हैं। एकांकी केवल पकड़ के रखोगे तो चार विधाएँ याद रहेंगी। एक वाक्य हमारा याद कर लो, एक लॉजिक याद कर लो, उससे आपको चार विधाएँ कंट्रोल में रहेंगी। जैसे आपने ये अंतर याद कर लिया, अब इसी के सहारे देखो हम उपन्यास और कहानी में अंतर बना सकते हैं। सबसे पहले उपन्यास क्या होता है? उपन्यास में जीवन का संपूर्ण चित्रण होता है, जीवन का संपूर्ण चित्रण होता है, जीवन का संपूर्ण चित्रण होता है। कहानी में एक पहलू या एक घटना, एक पहलू या किसी एक घटना, एक पहलू या एक घटना का वर्णन होता है। कहानी में क्या होता है? एक पहलू या एक घटना का वर्णन होता है, एक घटना का वर्णन होता है। ये बिल्कुल सेम टू सेम लिख दोगे। जो ये एक मुख्य कथा के साथ कई लघु कथाएँ होती हैं, सेम टू सेम इसमें लिख दो। इसमें भी हम लिखेंगे एक मुख्य कथा के साथ कई लघु कथाएँ होती है। इसका मतलब समझ गए? ये वाला पॉइंट पूरा का पूरा यहाँ शिफ्ट हो जाएगा। उपन्यास में भी एक मुख्य कथा के साथ कई लघु कथाएँ होती हैं और कहानी में केवल एक कथा होती है। ये वाला सेम टू सेम उतर आएगा। पात्रों की संख्या अधिक है, पात्रों की संख्या कम होती है। इसे पढ़ने में अधिक समय लगता है। उपन्यास को पढ़ने में पढ़ने में अधिक समय लगता है। उपन्यास को पढ़ा जाता है तो हम लिख देंगे पढ़ने में अधिक समय लगता है, पढ़ने में अधिक समय लगता है।
अधिक समय लगता है। कहानी को पढ़ने में कम समय लगता है, पढ़ने में कम समय लगता है। अगर आपको दो ही अंतर लिखना है तो एक अंतर ये हो जाएगा, एक अंतर ये हो जाएगा। जीवन का संपूर्ण चित्रण होता है उपन्यास में, कहानी में केवल एक पहलू का वर्णन होता है, पढ़ने में अधिक समय लगता है, पढ़ने में कम समय लगता है। अच्छा, ये क्या है, इस तरीके से जो हमने ग्राफ बनाए हैं, इस ग्राफ से पढ़ने के फायदे हैं। क्या होता है, हमने जो पहला पॉइंट लिखा है उससे आप परिभाषा बना सकते हो। जैसे क्वेश्चन ही आ जाए, उपन्यास किसे कहते हैं, इसकी विशेषताएं लिखो, तो पहले से आप परिभाषा बना दो और ये नीचे की विशेषताएं लिख दो। तो इसका टिप्पणी आ जाए एक अंकी पर तो इनके चार पॉइंट लिख दो। इस तरीके से आपके दो अंतर हमने याद कराए। अंतर में अगर देखा जाए तो सबसे ज़्यादा कठिन लगता है बच्चों को संस्मरण और रेखा चित्र में अंतर। ये तो याद रहते हैं सबको, सबसे कठिन लगता है संस्मरण, तो उसमें कैसे याद करेंगे? देखो इसमें उसमें हम एक लॉजिक बताते हैं तुम्हें, किस ने तो हम हटा दे रहे हैं, अब हम तुम्हें बताते हैं संस्मरण और जी उसमें रेखा चित्र में अंतर किस तरीके से याद कर सकते हैं आप। फिर जीवनी और आत्मकथा में अंतर, ये चार अंतर जो हैं इनमें से एक अंतर आना है। देखो रेखा चित्र, रेखा चित्र व संस्मरण में अंतर, संस्मरण में अंतर, रेखा चित्र व संस्मरण में अंतर। तो देखो इसका संधि विच्छेद कर दो। जैसे हमने बताया था नाटक एकांकी, हमने एकांकी को पकड़ लिया था, उससे चार विधाएँ कंट्रोल कर दी थी। इसमें भी एक इस शब्द को पकड़ लो, रेखा और प्लस चित्र, इसी से अपन निकाल लेंगे। तो रेखा का मतलब हो जाता है एक प्रकार का संकेत, रेखा एक प्रकार की क्या है, संकेत। तो यहाँ सांकेतिक भाषा का उपयोग किया गया है, सांकेतिक, और चित्रात्मक शैली का प्रयोग किया गया है। चित्र से याद आएगी आपको चित्रात्मक शैली। दो पॉइंट बन गए। देखो हमने रेखा चित्र को विच्छेदन कर दिया, रेखा प्लस चित्र, तो रेखा एक प्रकार का संकेत होते हैं और चित्र से चित्रात्मक शैली। रेखा चित्र में सांकेतिक भाषा प्रयोग की जाती है और चित्रात्मक शैली प्रयोग की जाती है। सांकेतिक भाषा, चित्रात्मक शैली। और इसी चित्र से याद रहेगा, जैसे जो चित्र बना लिया हमने तो चित्र से हमें रहेगा, चित्र है तो उसमें रंग भी भरेंगे, तो ये रंगीनी से ओतप्रोत होता है, चरित्र प्रधान होता है। ये चित्र से याद रहेगा, चरित्र प्रधान, चरित्र प्रधान। <coughs> चित्र है तो रंग भी भरेंगे, रंगीनी से ओतप्रोत होता है, रंगीनी से ओतप्रोत होता है। लो देखो एक लॉजिक से हमने चार पॉइंट बना लिए, एक दो तीन चार।
चार पॉइंट देखो, फिर एक बार हम बता दें, रेखा चित्र आपको हमेशा याद रहने वाला है, आपको रिवीजन भी नहीं करना है। जब भी रेखा चित्र क्या आए तो रेखा अलग कर लो, चित्र अलग कर लो। रेखा एक सांकेतिक भाषा है, रेखा से रेखा बना दी हमने, जैसे रेखा है, रेखा क्या संकेत होता है, तो सांकेतिक भाषा। रेखा चित्र की भाषा कैसी होती है? सांकेतिक। चित्र से याद रहेगा चित्रात्मक शैली। दो पॉइंट हो गए, दो विशेषता हो गई रेखा चित्र की। चित्र है तो रंग भरेंगे, रंगीनी से ओतप्रोत, और ये चरित्र प्रधान होता है। अब इधर आ जाओ, संस्मरण। संस्मरण तो मरण, मरण एक विशेष घटना है, अगर किसी की मृत्यु हो जाती है तो एक विशेष घटना है, तो समझ जाओ संस्मरण एक विशेष घटना पर आधारित होते हैं। संस्मरण विशेष घटना पर आधारित होते हैं, विशेष घटना पर आधारित होते हैं। तो इसका मतलब क्या हो गया? रेखा चित्र सामान्य विषय पर आधारित होते हैं, रेखा चित्र सामान्य विषय पर आधारित होते हैं, संस्मरण विशेष घटना पर आधारित होते हैं। ये चरित्र प्रधान है तो ये यथार्थ प्रधान होगा। उल्टा करते जाओ, यथार्थ माने वास्तविक, यथार्थ प्रधान। ये रंगीनी से ओतप्रोत है, ये सामान्य, इसे ये रंगीनी से ओतप्रोत नहीं होगा। इस तरीके से इसके उल्टे करते जाएँगे, देखते हैं। इस तरीके से रेखा चित्र संस्मरण है। तो अब देखो, ये देखो लिखा है संस्मरण और रेखा चित्र। संस्मरण और रेखा चित्र में हम वापस आते हैं। देखो दूसरी स्लाइड कहाँ है भाई? हाँ देखें, ये रेखा चित्र लिखा है, ये संस्मरण लिखा है। अब गौर करके देखना पॉइंट जो हमने तुम्हें पॉइंट सिखाए हैं उनको देखो अपने आप याद हो रहे हैं। देखो यहाँ देखें, रेखा चित्र की भाषा सांकेतिक होती है, ये वाला पॉइंट। रेखा चित्र की भाषा कैसी है? सांकेतिक। उल्टा कर दो, संस्मरण की भाषा अभिधामूलक होती है। इसकी भाषा कैसी है? संस्मरण की भाषा अभिधामूलक है। फिर हमने बताई रेखा चित्र के रेखा चित्र में भाषा कैसी है? सांकेतिक। इसकी शैली इसमें लिखी नहीं है, आप एक पॉइंट बना सकते हैं, चित्रात्मक शैली। चित्रात्मक शैली, चित्रात्मक शैली, इसमें कौन सी शैली होती है? चित्रात्मक। इसमें विवरणात्मक शैली, विवरणात्मक शैली होती है, विवरण दिया जाता है, विवरणात्मक शैली का प्रयोग किया जाता है। अब देखो संस्मरण, ये संस्मरण लिखा है, थोड़ा यहाँ मिसप्रिंट हो गया है, या सही कर लेना। संस्मरण किसी विशेष घटना से जुड़ा होता है, रेखाचित्र साधारण विषय पर आधारित होता है। ये देखो चरित्र प्रधान होता है, ये वास्तविक होता है, वास्तविक माने यथार्थ प्रधान। रेखाचित्र कल्पना की रंगीनी से ओतप्रोत होता है, ये वास्तविक होता है। तो देखो तुमने ये देखा, ये अंतर हो गए। एक अंतर हमने अलग से जोड़ दिया है, चित्रात्मक शैली, इसमें विवरणात्मक शैली होती है। तो हमने देखा जो तुम्हें ट्रिक बताई थी वो समझ में आ गई होगी। देखो वापस आ जाओ देखो। यह हमने बताई थी भाषा कैसी है, सांकेतिक, इसकी कैसी है, चित्रात्मक शैली है। तो सांकेतिक भाषा इसका उल्टा कर दोगे, अभिधामूलक हो जाएगी। यहाँ अभिधामूलक है, यहाँ क्या हो जाएगी, अभिधामूलक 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 भाषा का उपयोग किया गया है। यहाँ शैली है चित्रात्मक, यहाँ विवरणात्मक हो जाएगी, विवरणात्मक शैली। ये चरित्र प्रधान होता है, यथार्थ मन वास्तविक होता है, वास्तविक होता है। रंगीनी से ओतप्रोत होता है, ये रंगीनी से ओतप्रोत नहीं होता है, सामान्य होता है। तो इस तरीके से रेखा चित्र संस्मरण आप नहीं भूलोगे। अब आगे जाओ, आगे आ जाओ। अब आ जाओ आत्मकथा और जीवनी में अंतर। आत्मकथा और जीवनी सुनना ध्यान से, क्योंकि अगर सही से समझ लोगे तो बार बार रिवीजन नहीं करना पड़ा। आत्मकथा में जैसे हम अपने बारे में स्वयं लिखते हैं तो आत्मकथा होती है। जब लेखक अपने जीवन का वर्णन करता है तो वो आत्मकथा होती है, किसी दूसरे के विषय में लिखता है तो वो जीवनी होती है। अब जैसे अपने बारे में लिखना है तो हम उसमें अपने जो मेमोरी है उसके आधार पर हम आगे वर्णन करेंगे। जबकि जीवनी के बारे में हमें पहले तथ्यों को जुटाना पड़ता है, तब हम लिखते हैं। हम अपने बारे में लिख रहे हैं तो हमें इसमें किसी को प्रमाण देने की आवश्यकता नहीं, आत्मकथा में प्रमाण देने की आवश्यकता नहीं होती है। जबकि हम किसी दूसरे के बारे में लिख रहे हैं तो हमें प्रमाण देने की आवश्यकता होगी। आत्मकथा लिखेंगे तो हम कल्पना का कल्पना का समावेश कर सकते हैं, थोड़ा बढ़ा चढ़ा के लिख सकते हैं अपने बारे में। लेकिन जब दूसरे के बारे में लिखते हैं तो हम बढ़ा चढ़ा के नहीं, जो है सो लिखते हैं। तो इन्हीं को अंतर हो जाएंगे। देखो, आत्मकथा में लेखक अपने जीवन के बारे में बताता है, जीवनी किसी दूसरे के बारे में लिखी जाती है। आत्मकथा में लेखक अपने जीवन की घटना का वर्णन अपनी स्मरण शक्ति के आधार पर करता है, जबकि जीवनी लेखन में तटस्थ रहता है। आत्मकथा में प्रमाणिकता की कोई आवश्यकता नहीं होती है, जीवन में प्रमाण जीवनी में प्रमाणिकता की आवश्यकता होती है। यह काल्पनिक हो सकती है, जीवनी काल्पनिक नहीं। आत्मकथा में काल्पनिक कल्पना थोड़ी पुट मिल जाता है। तो इस प्रकार आत्मकथा और जीवनी में अंतर हो गए। तो ये चार अंतर याद कर लो आप। अब चार अंतर में आपको केवल इसमें पूरी ये स्लाइड दोनों याद रखनी है, तो दो मंत्र याद रखो। एक तो एकांकी को पकड़ के रखो, एक रेखा चित्र को पकड़ के रखो। अगर एकांकी को पकड़ के रखोगे तो चार विधाएं कंप्लीट हो जाएंगी। यहाँ रेखा चित्र संस्मरण जो सबसे कठिन होता है वो हमने सबसे सरल कर दिया है विच्छेदन करके। तो इस प्रकार से ये आपके विधाएं में अंतर याद हो, हो गया है। आपको अच्छा लगा है तो लाइक करें, कमेंट करें और अपने जो भी क्वेश्चन नहीं आ रहे हैं आपको उसका आप कमेंट करें, उन पर वीडियो जल्दी से जल्दी बनाएंगे।